वंदे मातरम, मैं Vijay Thakre आपका स्वागत करता हूं Step Up Academy पर। मैं आज बात करने वाला हूं class 12 के जो मेरे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं लेके आया हूं कुछ खास। Step Up Academy लेके आया है आपके लिए इतना कुछ खास जो आपके एग्जाम आ रहे हैं बहुत पास, उसमें स्कोर कैसे किया जाए, सेंट परसेंट हंड्रेड परसेंट कैसे लाया जाए भाई। तो इसके लिए बहुत शानदार तरीके से हमें करना पड़ेगा प्रिपरेशन। बट हमें पता तो है कि क्वेश्चंस की अप्रोच क्या रहने वाली है, क्वेश्चंस के हिसाब से हमारी आंसर्स की क्या अप्रोच होने वाली है। क्वेश्चन पूरी तरीके से अगर एंटायरली समझ में आएगा तो ही आप आंसर लिख सकते हैं। अगर क्वेश्चन नहीं समझ में आए तो आप आंसर को इमेजिन भी नहीं कर सकते कि आंसर कैसा होना चाहिए। तो इमेजिनेशन पावर बढ़ाने के लिए आपको कम से कम थ्रू आउट द बुक, मतलब एनसीईआरटी को पूरा through out word to word पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं आज के सफरनामा में लेके आया हूं लॉन्ग आंसर क्वेश्चन जो कि आपके लगभग लगभग पांच मार्क्स के आने वाले होते हैं। तो आज का सफरनामा जो है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन से यहाँ पे स्टार्ट होता है। चलिए सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर वन की बात करते हैं। डिस्कस करना है भाई, डिस्कस मतलब कि आप क्या सोचते हो वो सारी चीजें बतानी है। डिस्कस द मेन रीजंस, क्या मेन कारण थे for India's agricultural stagnation during the colonial period. भाई ब्रिटिशर्स इंडिया में आए, लगभग लगभग देखा जाए तो 1600 एंड, अ, में अगर हम लोग बात करें उस टाइम मुगल एम्पायर में राजा जो थे वो थे हमारे अकबर। उस समय मुगल एम्पायर के जो किंग थे उनने ये कहा कि भैया आप यहाँ पे आ रहे हो, क्या पर्पस है आपका? तो उनने कहा ट्रेड पर्पस है। उनने कहा आपकी हमें जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। सर थॉमस रो को उनने टाटा बाय बाय कहा कि भैया अब आप यहाँ पे मत आइएगा। बट किसी कारण से 1605 में अकबर की डेथ हो जाती है और उसके बाद हमारे यहाँ पे मुगल एम्पायर का किंग बन जाता है जहांगीर। जहांगीर ने परमिशन दे दी, बोला कि आइए आप बिल्कुल अपने जो फोर्ट से बना सकते हैं, कोस्टल एरियाज में बिल्कुल आप रह सकते हो और ट्रेड कर सकते हैं। उस समय से ब्रिटिशर्स का आना यहाँ पे शुरू हुआ। बट ब्रिटिशर्स के पहले क्या कोई भी फॉरेनर इंडिया में नहीं आया था? भाई ऐसा नहीं है। 1498 में पहली बार वास्को डी गामा जो एक पोर्चुगीज था, पोर्चुगल से इंडिया आता है। तो कहीं ना कहीं भारत की एक खोज जो है वो हो चुकी थी का 1498 में। इसी तरीके से पोर्चुगीज, फिर डच, उसके बाद फिर हमारे यहाँ फ्रेंच और सबसे आखिरी में आते हैं दोस्तों यहाँ पे ब्रिटिशर्स। बट फुल फ्लैश में ब्रिटिशर्स ने हमारे यहाँ काम करना शुरू किया 1765 में, जब से हमारे यहाँ जमींदारी सिस्टम या परमानेंट सेटल सेटलमेंट सिस्टम स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पूछा जाता है कि जो हमारा बेसिक काम था एग्रीकल्चर, वो बहुत अच्छा क्यों नहीं हो पाया, उसका कोई रीजन आप बताइए भाई। तो ब्रिटिशर्स ने कभी समझा ही नहीं कि हमारी इंडिया की जो सॉइल है वो बहुत फर्टाइल सॉइल है, बट उसको यहाँ पे बहुत सारे इन्वेस्टमेंट भी देने पड़ते हैं, मतलब उस सॉइल प्रोफाइल को अच्छा करने के लिए पैसा लगता है, मगर वो पैसा यहाँ पे नहीं देना चाहते थे। वो सिर्फ चाहते थे कि रॉ मटेरियल मिले उनको अच्छा खासा और यहाँ पे जो सॉइल है उसकी फर्टिलिटी हो या ना हो उससे उन्हें कोई लेना देना नहीं होता था। चलिए हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। Besides the above factors, Indian agriculture sector also face lack of irrigation facility. तो अब यहाँ पे बात करें agriculture तो था ही था खराब, कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि वहां पे यहाँ पे कोशिश करी गई थी कि फूड क्रॉप को हटाया जाए और कैश क्रॉप को यहाँ पे लगाया जाए। और साथ ही साथ में हमारे यहाँ जो agriculture सेक्टर के साथ प्रॉब्लम थी वो थी इरिगेशन की, कि हमारे यहाँ जो राबी क्रॉपिंग सिस्टम है, डैम्स के थ्रू, जो कैनाल्स के थ्रू जो पानी पहुंचाया जाता है खेतों तक के, वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं थी। इनसिग्निफिकेंट यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स, अब यहाँ पे बात करी जाए फर्टिलाइजर्स की तो यहाँ पे कहीं ज़्यादा मिल जाता था, कहीं पे कम मिलता था, तो वो तो सब जुगाड़ का काम था। अगर मिल गई जुगाड़ तो मिल जाएगा फर्टिलाइजर्स, अगर नहीं मिल पाई तो यहाँ फर्टिलाइजर्स नहीं मिल पाते थे दोस्तों। इसीलिए समय पे agriculture बहुत अच्छी नहीं हो पाती थी। लैक ऑफ इन्वेस्टमेंट, पैसा नहीं लगाना चाहता था कोई भी ब्रिटिशर्स, पैसा कमाना चाहता था कि उसको पैसा ज्यादा से ज्यादा मिल जाए, बट यहाँ पे क्या नहीं चाहता था कि इन्वेस्टमेंट ना हो उसका। फ्रीक्वेंट फेमाइंस, बार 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 अकाल पड़ता गया क्योंकि वहां पे ड्रॉट की कंडीशन कंटिन्यूअसली बनते चले जा रहे थे। इनसफिशिएंट रेनफॉल के कारण ही कहीं ना कहीं क्या होता है, ड्रॉट की कंडीशन बढ़ जाती है और ड्रॉट कंटिन्यूअसली होता है तो फेमाइन बन जाता है। एंड अदर नेचुरल कैलामिटीज, और फ्लड जो है बहुत ही आसानी से वहां आ जाता था। क्यों? क्योंकि उस समय पे डैम और ये सब की फैसिलिटी नहीं हुआ करते थे, etcetera. That further exaggerated the agriculture performance and made it more vulnerable. धीरे धीरे करके ये सिस्टम और बढ़ता चला गया और बद से बदतर स्थिति होती चली गई, वल्नरेबल स्थिति हो गई हमारी, हम लोग इससे ओवरकम समय पे नहीं कर पाए। इसके कारण जो agriculture सिस्टम था ब्रिटिशर्स के टाइम पे ये स्टैग्नेंट हो गया यहाँ पे दोस्तों। इतनी बात हम लोग को याद रखनी है एग्जाम तक के। क्वेश्चन नंबर टू पे हम लोग आते हैं, क्या पूछा जाने वाला है और इसके लिए हमें आइडियोलॉजी क्या रखनी है, हमें क्या सोच रखनी है, इसकी हम बात करेंगे। ब्रिटिश रूल एडवर्सली, अब ब्रिटिश रूल इंडिया में कैसे आया, तो हमारे यहाँ कॉलोनाइजेशन करी गई, तो इंडिया को क्या मान लिया गया, कॉलोनी मान लिया गया और ब्रिटिशर्स क्या बन गए यहाँ पे रूलर। उनने सो, जैसे सोचा वैसे इंडिया को मॉड्यूल करते गए, चेंज करते गए। Hampered the industrial sector of India, कहीं ना कहीं उनने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है हमारी इंडिया की जो इंडस्ट्रीज थी। इसमें सबसे बेसिक इंडस्ट्री जो है दोस्तों हमारी वो थी यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री, क्योंकि हम लोग इसमें स्पेशलिस्ट थे कि हम लोग किसी भी सामान को इतना शानदार और इतना मजबूत बनाते थे कि वर्ल्ड में अगर हम लोग देखें तो सबसे ज़्यादा गुड्स जो है वो अच्छे माने जाते थे इंडिया के। फाइन क्वालिटी और मैक्सिमम टाइम तक के आप इसका यूज कर सकते हो। इसका एक अच्छा एग्जांपल है हमारे यहाँ आयरन पिलर जो दिल्ली में है, ठीक है ना, तो वो हमें भी याद रखना है। डू यू एग्री, क्या ये बात सही है, आपको बताना है कि सही लग रहा है आपको ये। Give reason in support of your answer, अगर ये बात सही है तो इसके सपोर्ट में आपको दोस्तों आंसर भी बताना है। चलिए समझते हैं। यस, हम लोग तो इस बात से एग्री है कि कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स के आने के कारण ही हमारे जो इंडस्ट्रियल सेक्टर वो हैम्पर्ड होता है, ब्रेकडाउन होता है। British rule hampered the industrial sector of India in an adverse manner. गलत तरीके से इनने क्या करा, पूरी इंडस्ट्रीज को यहाँ पे बर्बाद कर दिया। हमें बना दिया एक रॉ मटेरियल का एक्सपोर्टर और बना दिया फिनिश गुड्स का importer. Under the British rule India could never develop a sound industrial base. इसके कारण यहाँ पे इंडिया जो था एक अच्छा इंडस्ट्रियल बेस नहीं बना पाया। कैपिटल गुड्स भी दिए तो वो भी उन लोगों ने स्पेयर पार्ट्स बनाने के लिए दिए, फिनिश गुड्स बनाने के लिए हमें यहाँ पे कैपिटल गुड्स भी नहीं दिए।
On the one hand while the world famous Indian handicraft sector, हमारे यहाँ जो world famous Indian handicraft sector था वो भी धीरे धीरे करके दोस्तों क्या हो गया, डिक्लाइन हो गया, just because of the Britishers policy. इनकी पॉलिसी इतनी वर्स थी कि इंडिया की पूरी इंडस्ट्रीज को इन लोगों ने जड़ से खत्म कर दिया। On the other hand no modern industries could ever be establish to cover the loss, और इसको कवर अप करने के लिए यहाँ पे कोई भी मॉडर्न इंडस्ट्रीज को एस्टैब्लिश नहीं किया गया दोस्तों। ये कहीं ना कहीं मेजर रीजन थे जिसके कारण हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है वो हैम्पर्ड हो जाता है या यहाँ पे हमें नुकसान बहुत हैवी हैवी हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, discuss the state of India foreign trade during the colonial rule. इनने कहा आप ट्रेड तो कर सकते हो मगर रेस्ट्रिक्शन लगा दी कि आप ट्रेड में 50% ट्रेड जो है सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन से कर सकते हैं, rest of the 50% trade जो है वो कर सकते हैं दूसरी कंट्रीज से। तो जितनी भी हमारी नेबरिंग कंट्रीज थे उनसे हम लोग ट्रेड कर सकते थे, जैसे श्रीलंका से कर सकते थे, चाइना से कर सकते थे। बट प्रॉब्लम यह है कि वो गुड्स जो थे वो इस पे यहाँ पे टैक्सेस चार्ज करते थे ताकि वो गुड्स महँगे हो जाए और ज्यादा उस कंट्री में ना बिक जाए। इसीलिए ये इनकी जो पॉलिसी थी बहुत खतरनाक थी और हम लोग दूसरी कंट्रियों से भी सही से ट्रेड दोस्तों नहीं कर पाते हैं। किसके कारण? ब्रिटिशर्स की ये खतरनाक पॉलिसियों के कारण। और कहीं ना कहीं वो चाहते थे कि हमारा इंडस्ट्रियल बेस ना बन जाए, अगर बेस बन गया तो ब्रिटिशर्स को यहां से वापस जाना पड़ेगा। Britain had monopoly control on foreign trade, और मोनोपोली कंट्रोल का मतलब होता है वो सिर्फ चाहते थे कि भाई पूरे वर्ल्ड को सिर्फ हम लोग प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करें, हम लोग सोल्ड आउट करें, इंडियंस इसको ना बेचे। यहाँ पे half of India's foreign trade was only authorised to Britain, और 50% जो ट्रेड है इंडिया का वो सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन के लिए ऑथराइज्ड है, दूसरी कोई भी कंट्री के साथ आप यहाँ दोस्तों ट्रेड नहीं कर सकते थे। And the rest half was allowed to trade with other countries, और जो बचा हुआ है 50% उसका ट्रेड आप दूसरी कंट्रीज के साथ कर सकते थे, लाइक सेलॉन, जो कि हमारी आज की जो कंट्री है उसका नाम है श्रीलंका, ठीक है। तो सेलॉन के साथ हम लोग ट्रेड करते थे उस समय, चाइना के साथ करते थे, पर्शिया के साथ करते थे, जो कि आज का जो ईरान है वो। In 1869 the beginning of the Suez Canal, अब 1869 में क्या हुआ, इजिप्ट के पास जो एक आर्टिफिशियल कैनाल है जिसको हम लोग ये भी बोल सकते हैं मैन मेड कैनाल, उसको नेशनलाइज कर दिया गया, जिसके कारण आप समझिएगा यूरोप से अगर वो इंडिया आते थे लगभग साढ़े सात हजार किलोमीटर उनको क्रॉस करना होता था with the help of Cape of Good Hope. तो जब आते थे तो बहुत सारे जो जहाज थे वो केप ऑफ गुड होप पे ही गिर जाते थे, खत्म हो जाते थे। बट जैसे ही यहाँ पे सुएज कैनाल का नेशनलाइजेशन होता है 1869 में, जिसमें दो सी को कनेक्ट किया जाएगा, मेडिटेरेनियन सी और दूसरा जो है रेड सी। अब वो जैसे ही यहाँ पे ट्रेड स्टार्ट करते तो जो ये 7500 किलोमीटर है दोस्तों वो कम हो गया। जैसे ही ये कम हुआ तो इन लोगों ने बोला अच्छी बात है भाई, अब तो ट्रेड और तेजी से बढ़ेगा। तो यूरोपियन कंट्री बहुत तेजी से इंडिया को टारगेट करने लग गई और सुएज कैनाल से आने से बहुत ज्यादा हेल्प हो गई किनको भाई, यूरोपियन कंट्रीज को, या तो हम लोग बोल सकते हैं ब्रिटिशर्स को। तो 1869 में सुएज कैनाल का होता है नेशनलाइजेशन, वर्ल्ड के लिए ओपन कर दिया जाता है। Increase the British authority over the foreign trade. तो इंडिया का जो फॉरेन ट्रेड था अब उस पर 100% अथॉरिटी हो गई ब्रिटिशर्स की। क्यों? क्योंकि उनके आने जाने की जो फ्रीक्वेंसी थी दोस्तों पहले से ये बहुत ज्यादा यहां पे बढ़ जाती है। तो ये यहां पे समझने वाली बातें हैं दोस्तों। आगे बात करते हैं the demographic condition. Demographic condition का मतलब होता है जब भी जिस कंट्री में हम लोग रह रहे हैं कि उसकी ओवरऑल डेवलपमेंट किन किन चीजों से होती है, उसको बोलते हैं हम लोग डेमोग्राफिक कंडीशन। इसमें इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट भी आ सकता है, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट भी आ सकता है, लिटरेसी रेट भी आ सकता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स भी आता है। तो ये कंट्री किस तरीके से ग्रोथ कर रही है वो सारी चीजें जो है डेमोग्राफिक कंडीशंस में यहाँ पे आती है। During the British rule exhibited all features of backward Indian economy. कहीं ना कहीं ये डेमोग्राफिक कंडीशन जो है बहुत अच्छी हो सकती थी, बट ब्रिटिशर्स के आने के कारण ये सारी डेमोग्राफिक कंडीशन जो है बद से बदतर हो जाती है यहाँ पे। Do you agree? Give reason in support your answer. अगर आप इस बात से एग्री है तो आप इस जगह पे आप बताइए कि कौन सी बात सही है कौन सी बात गलत है। या तो सपोर्ट में यस कहिए या तो सपोर्ट में नो कहिए। हम बोलते हैं यस कि इनके कारण ही कहीं ना कहीं इंडिया की ये स्थिति हुई, बट अगर ये नहीं आते तो इंडिया इतना डेवलप भी नहीं हो पाता आज जो हम लोग इंडिया देख पा रहे हैं। Okay, the demographic condition during British rule inhibited by the all the features of the backward Indian economy. कहीं ना कहीं हमारी बैकवर्ड Indian Economy तो कर दी किसने भाई, ब्रिटिशर्स ने। There was a high birth rate, और हमारे यहाँ जो बर्थ रेट था वो हाई हो गया, एंड डेथ रेट दोनों ही, बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों ही ज्यादा थे। ये कब तक के चलता रहा भाई, 1921 तक है। इसलिए 1921 को कहा जाता है year of great divide. Okay, कब था ये, तो ब्रिटिश रूल के टाइम पे था। Which made the population growth rate stagnate, but धीरे धीरे करके पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वो स्टैग्नेट हो गई 1921 तक है, ठीक है। बट 1921 के बाद जैसे पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ी है वो आज तक के कम नहीं हुई, डेथ रेट कम हो गई मगर पॉपुलेशन ग्रोथ जो है या हम लोग बोल सकते हैं जो बर्थ रेट है वो कंटिन्यूअसली आज भी बढ़ रही है। During the British rule the infant mortality rate was high, but Britishers के टाइम पे आईएमआर जो था वो हमारा ज्यादा था, कारण कि हमारे यहाँ जो हॉस्पिटल की फैसिलिटी होनी चाहिए, मेडिसिनल फैसिलिटीज होनी चाहिए, वो सारी की सारी कम कर दी गई यहाँ पे। Was high and life expectancy rate was low, और यहाँ पे जितने साल हम लोग सर्वाइव कर सकते हैं मतलब बर्थ से लेकर डेथ तक के, वो धीरे धीरे करके लो हो गया। अब हम लोग बात करें कि एवरेज इंडिया की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट है वो लगभग लगभग 68 ईयर्स है, जिसमें कि फीमेल 68 ईयर सर्वाइव करती है और मेल जो है 66 ईयर जो है वो सर्वाइव कर सकता है। तो ये सारी की सारी यहाँ पे डेमोग्राफिक कंडीशन की बात करी। हम लोग यहाँ पे अगर लिटरेसी रेट की बात करें तो लिटरेसी लेवल जो था हमारा सिर्फ और सिर्फ 16% था, जिसमें फीमेल लिटरेसी लेवल जो था वो जीरो परसेंट था दोस्तों। तो ब्रिटिशर्स ने किसी भी तरीके से कैसे भी फीमेल के लिटरेसी पे यहाँ पे ध्यान नहीं दिया। मेल के लिटरेसी की भी बात करें तो सिर्फ 16 परसेंट यहाँ पे लिटरेसी रेट था। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Describe the salient features of India's occupational structure during the British rule. तो ब्रिटिश रूल के टाइम पे हम लोग किस तरीके का काम करते थे? क्या हम लोग सिर्फ प्राइमरी सेक्टर में इन्वॉल्व थे, क्या हम लोग सिर्फ सेकेंडरी सेक्टर में इन्वॉल्व थे, या तो हम लोग टर्शरी सेक्टर में इन्वॉल्व थे? प्राइमरी सेक्टर को मैं agriculture सेक्टर भी बोल सकता हूं, सेकेंडरी सेक्टर को मैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बोल सकता हूं, और टर्शरी सेक्टर को मैं यहाँ सर्विस सेक्टर भी दोस्तों यहाँ पे बोल सकता हूं। यहाँ कहता है about 75% of the Indian workforce was engaged in agriculture directly और इनडायरेक्टली। मतलब agriculture से रिलेटेड जितनी भी अलाइड एक्टिविटीज है या तो उस पर लोग डिपेंडेंट थे या तो डायरेक्टली agriculture पे लोग डिपेंडेंट थे। ड्यूरिंग द colonial period, कब की बात हो रही है? colonial पीरियड, मतलब India is behaving like a colony और ब्रिटिशर्स कर रहे थे भैया हमारे यहाँ रूल, तो वो कहलाए रूलर, ठीक है। There was a massive poverty, but हमारे यहाँ पॉवर्टी बहुत ज्यादा आ गई थी। मतलब ऐसी कंडीशन जब हम लोग बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लाइफ को फुलफिल नहीं कर पाए उसको बोलते हैं पॉवर्टी। कहने का मतलब यह है यहाँ पे कि जब फूड, क्लोथिंग और शेल्टर अगर ये इंसान पूरा ना कर पाए तो इसको हम लोग किस कंडीशन में मानेंगे भाई? पॉवर्टी की कंडीशन में। ऐसी ही कंडीशन अगर चलती रही तो वो poorest of the poorest condition में पहुंच जाएगा। अब यहाँ पे पॉवर्टी की बात जैसी आती है तो हमें पता होना चाहिए कि पॉवर्टी का सबसे पहला इंडिकेशन जो है इंडिया में दिया सुरेश तेंदुलकर कमेटी ने, जिसने ये कहा कि हम लोग इंडिया को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, अर्बन और रूरल। अगर अर्बन में किसी बंदे के पास two four double zero calorie, two one double zero calorie पहुंच रही है तो वो गरीब नहीं है, और रूरल एरिया में two four double zero calorie पहुंच रही है तो वो गरीब नहीं है। अगर मॉनेटरी टर्म में बात करें तो अगर अर्बन एरिया में किसी बंदे के पास एक हजार रुपए आ रहा है तो वो गरीब नहीं है, और अगर रूरल एरिया में आठ सौ सोलह रुपए आ रहा है तो वो गरीब नहीं है पर मंथ। तो अब ये वाली जो पॉवर्टी लाइन बना दी गई भैया, ये भी खतरनाक तरीके से बनाई गई है, तो इसमें भी अमेंडमेंट होने वाला है। तो इस तरीके से हम लोग पॉवर्टी को डिटेक्ट करते हैं कि ब्रिटिशर्स के टाइम में पॉवर्टी बहुत ज्यादा थी, बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लाइफ जो है ह्यूमन बींग्स फुलफिल नहीं कर पा रहे थे। And people were illiterate, maximum लोग इलिटरेट थे। 16% हमारे यहाँ लिटरेसी रेट था, जिसमें फीमेल का लिटरेसी रेट जो था वो 0% था दोस्तों यहाँ पे। Because of which they engage themselves in agriculture practices. जब पढ़ाई लिखाई नहीं करी होगी तो क्या करेंगे भाई, agriculture में इन्वॉल्व होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अनस्किल्ड लेबर सिर्फ और सिर्फ agriculture में सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों, like farming and earning their livelihood, इन कामों से उनकी लाइफ चल पाती थी। तो ये सारे कारण थे कि हमारा जो ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर था ब्रिटिशर्स के टाइम में वो कहीं ना कहीं लेबर क्लास का था, कहीं पे भी ओनर या हमारी बिजनेस क्लास की जो हमारी स्टेटस होना चाहिए वो यहाँ पे किसी ने भी अचीव नहीं करी। तो दोस्तों इस तरीके से जो लॉन्ग आंसर है हमारे यहाँ पे खत्म होते हैं। तो इस तरीके से मेरे पास व्यू पॉइंट आ गया कि क्वेश्चंस को कैसे समझना है और क्या-क्या कंटेंट उसमें लिखना है। तो ऐसी और वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ। करना एक छोटा सा काम, इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching all.